Hello guys, आज हम कर रहे हैं एक लड़की के साथ M two four challenge, जिसके साथ मैं पहले ए आर चैलेंज कर चुका हूँ, यानी कि A K M to A K M challenge कर चुका हूँ। उस पर तो मैंने आसानी से तो नहीं, लेकिन बड़ी मुश्किल से ही लेकिन हराया था। लेकिन पता नहीं इस पर क्या होता है, आप देखते रहिए, आपको पता चल जाएगा कौन हारता है कौन जीतता है। और वैसे भी आप लोगों को Thumbnail देख के पता चल ही गया होगा कि प्रो लेवल की चीट करती है बीच में। तो देखिए आपको पता चलेगा कि क्या चीट करती है। अब एक शॉट तो उसने ले ही लिया है, अब दूसरा शॉट यहाँ पे देखिए कैसे लेती है भाई, मतलब हैरान करने वाली। ये देखिए मैंने नेट कर रहा था, उसने पीछे से ठोक दिया आके। एक्चुअली क्या होता है ना कि मतलब ध्यान नहीं रहता, प-, पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं, क्या हो जाता है। एक्चुअली मेरा गेम में भी ऐसा है, मैं एक तरफ कुछ कर रहा हूँ तो और दूसरी तरफ कीजिए किसी ने पीछे से आके कोई फोड़ के चला जाता है और मुझे पता भी नहीं चलता। या तो मेरा गेम पे कॉन्सेंट्रेट अच्छा नहीं है या फिर क्या है पता नहीं, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत इम्प्रूव हो रहा है। जैसा पहले खेलता था उससे तो बहुत बेटर खेलता हूँ अभी। तो देखिए उसने लगातार तीन शॉट ले लिए और अभी तक मैंने एक भी नहीं लिया। तो मतलब ख़तरनाक। एक तो ये जिगल बहुत ख़तरनाक करती है, जिगल का जिगल तो इसका है ही। तो देखिए शुरुआत हमने भी कर लिया है। तो जिगल तो ये ख़तरनाक करती है और इसने मुझे एक बहुत बड़ा झूठ बोला। ये बोलती थी कि मुझे M two four I mean sniper चलाना नहीं आता, जो कि पहले ए के एम चैलेंज करते वक्त बोली थी कि मुझे स्नाइपर नहीं आता। तो ये वाला शॉट कैसा था आप ज़रूर बताइएगा।
Oh, nice, nice.
जिस तरह उसने मुझे नेट पे लिया था, नेट करते वक्त उसी तरह ही उसको भी पड़ी पीछे से। तो देखिए बात क्या है कि उस टाइम उसने बोला था स्नाइपर चलाना नहीं आता है, तो मैंने सोचा इजीली हरा दूंगा, इजीली। लेकिन देखिए क्या होता है, मतलब jump and shoot बहुत ही ख़तरनाक करती है ये।
Oh, oh my, my, my.
और कहती है कि डिवाइस भी बहुत कमज़ोर है, पता नहीं आईपैड पे खेलती है क्या खेलती है वो मुझे बिल्कुल नहीं पता। एक्चुअली मैं इसको पर्सनली जानता भी नहीं हूँ, मेरे क्लैन में पता नहीं कहाँ से आ गई थी। इसका नया आईडी है मेरिडा नाम रखा, उसी आईडी से एक एम चैलेंज किया था।
Oh, oh,
तो बाद में उसने इसका ये दूसरा आईडी है जो कि पुराना आईडी है, तो इस आईडी से मुझे एम टू फोर के लिए भी बोल रही थी। तो आज मैंने रोम कार्ड क्लैन से लिया एंड चैलेंज कर रहा हूँ। आप देखिए क्या होता है कैसा होता है, आप, आपको पता चल जाएगा एंड में क्या होता है, बीच में क्या चीट करती है, आपको पूरा पता चलेगा। एक्चुअली वॉइस रिकॉर्ड भी मैं ऐसे कर रहा हूँ, मेरे पास ईयरफोन भी नहीं है। ईयरफोन है क्लियरली सुनाई देती है, लेकिन गेम खेलते वक्त ही बंदे बहुत चिल्लाते हैं कि तेरा noise आ रहा है, ये आ रहा है, वो आ रहा है।
Oh, oh, level level
पता नहीं मेरा ईयरफोन क्या हो गया है। रियलमी बड्स टू लिया था और दो तीन महीने भी नहीं हुए और पता नहीं मतलब अजीब से नॉइज़ आते हैं। मुझे तो अब गेम खेलते वक्त आवाज़ तो क्लियर सुनाई देती है, लेकिन पता नहीं दोस्तों को क्या नॉइज़ सुनाई देता है, वो बेकार में चिल्लाने लग जाता है। तो ईयरफोन भी ख़राब है, मैंने रिकॉर्ड करने की कोशिश की वॉइस, लेकिन ईयरफोन से बिल्कुल ख़राब सा आ रहा था। सो मैंने इसे नॉर्मली कर रहा हूँ, कैसा है नहीं है, नॉइज़ आ रहा है क्या है, आप ज़रूर बताइएगा। और ये मेरा फर्स्ट वीडियो है जिस पे मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ, बाकी वीडियो में मैं ट्राई करूँगा। लेकिन इस वीडियो में क्या हो रहा था कि मैं खेल तो रहा था, ये देखिए मैंने शॉट पहले मारा, फिर भी आपने नोटिस किया या नहीं, मैंने मैंने शॉट पहले लिया लेकिन उसका शॉट मुझे लगा। आप चाहे तो इसको स्लो मो करके देख सकते हैं, मैंने शॉट पहले लिया था, मेरा पिंक भी वन ज़ीरो एट है, फिर भी उसका शॉट मुझे लगा, मेरा नहीं लगा।
आइए।
मुझे ये पता नहीं क्या हो रहा था, ये ऐसा भी प्रॉब्लम हो रहा था और शायद वो लगातार शॉट लिए जा रही थी, तो पता नहीं मैं घबराया हुआ था या क्या था वो मुझे नहीं मालूम। ओ भाई मतलब <laughs> कतई नेट से आधा और गोली से आधा उड़ा रही है ये तो।
ओ सॉरी।
तो एक्चुअली क्या बताऊँ, मैं घबराया था या फिर मेरे हाथ में पसीना आ रहा था, पता नहीं क्या हो रहा था। एक तो मेरा फ़ोन बहुत ज़्यादा स्लिप भी हो रहा था, स्लिप कर रहा था, बटन इधर क्लिक कर रहा हूँ उधर हो रहा था। आप देख के पता चल सकता है आपको कि मैं किधर फायर कर रहा हूँ और Fire किधर हो रहा है।
Nice comeback.
इसने दोबारा भी बोला था मुझे चैलेंज करने को, लेकिन दोबारा चैलेंज करने के लिए मेरे पास रूम कार्ड नहीं था, तो मैंने बोला नेक्स्ट टाइम ज़रूर करेंगे। सो, इस मैच में बहुत मज़ा आया है, आप देखिए बहुत मज़ा आएगा, मतलब ख़तरनाक <laughs> ओपी खिलाड़ी है। मैंने उसको बोला इस गेम के बाद, मैंने उसको बोला कि नेक्स्ट टाइम ज़रूर, नेक्स्ट टाइम ज़रूर, अभी तो R P I mean card नहीं है रूम कार्ड, तो नेक्स्ट टाइम फिर से करेंगे और लाइव पे करेंगे, या तो लाइव पे नहीं किया तो भी ज़रूर दूसरा वीडियो भी बना के डालूँगा, ऐसा मैंने उसको बोला। इस टाइम पे मेरे पास रूम कार्ड नहीं था। तो हाँ, इस पे तो मैं हारने तो वाला हूँ, लेकिन चीट करती है बीच में, छोटे मोटे चीट करती है और पता नहीं मैं घबराया था क्या था नहीं मालूम, लेकिन मुझसे शॉट नहीं लिया जा रहा था। <laughs> मतलब लास्ट में ट्रोल कर रही थी कि मतलब तुम तो, तुम्हारा कमज़ोरी मुझे पता चल गया, तुम ये ऐसा हो गए तो तुम शॉट नहीं ले सकते, ये वो पता नहीं क्या क्या बोल रहे थे। वैसे तो मैं स्नाइपर शॉट Tdm में तो बहुत अच्छा लेता हूँ, ये गेम में यूज़ नहीं करता। हमारा स्नाइपर है कौशिक, तो वो यूज़ करता है स्नाइपर गेम में, लेकिन मैं Tdm में बहुत अच्छा शॉट लेता हूँ स्नाइपर से।
Nice one.
लेकिन पता नहीं इस मैच में ऐसा क्या हुआ, लगातार वो शॉट लिए जा रहे और मेरा ठेंगा हो रहा है। तो फिर भी ठीक है, अब देखिए मज़ा आए तो बताइए, नहीं आए तो भी बताइए।
Gampang कमजोरी है।
और ये मेरा एक तो फर्स्ट वॉइस ओवर है, पता नहीं मैं क्या बोल रहा हूँ क्या नहीं बोल रहा हूँ, मुझे खुद भी समझ में नहीं आ रहा है। अगर आप चाहते कि नेक्स्ट वीडियो में भी मैं वॉइस ओवर करूँ तो ज़रूर कमेंट पे बताइएगा प्लीज़।
ओहो यार नाइस।
एक्चुअली नया चैनल है, न्यू क्रिएटर हूँ, न्यू न्यू वॉइस ओवर कर रहा हूँ, तो मुझे खुद भी गर्मी हो रही है, बहुत ज़्यादा <laughs> गर्मी लग रही है अंदर से।
और देखिए अभी तो उसने ग्यारह किल कर दिए, मेरे सिर्फ सात हुए हैं, आठ हो गए हैं। हम भी कोई कम थोड़ी ना हैं, लेकिन उससे थोड़े बहुत कमज़ोरी लग रहे हैं यार, क्योंकि उसके पॉइंट ज़्यादा है मेरे से।
ओ ओ
नेट से मारने भी की मारने की भी कोशिश करती है। देखिए नेट मतलब पता नहीं कैसे उसको पता चल जाता है मैं यहीं से आऊँगा, और मैं नेट फेंकता हूँ, मतलब कहीं भी कहीं भी छोड़ देता हूँ, उसको लगता भी नहीं है, पता नहीं उसको डैमेज भी होता भी होगा कि नहीं।
जाए। लायक ही पब्लिक।
एक्चुअली मुझे इसका रियल नेम भी नहीं पता है इसका। ये देखिए मतलब ये चीटर निकली ना, पेन से वार किया, दूसरी बार भी करेगी पेन से, मतलब थोड़ा सा हेल्थ रहता है तो वो आके पेन से टपका देती है। इनमें भी मेरा एक दो पॉइंट बढ़ सकता था, लेकिन उसने <laughs> पेन से मार के मेरा हालत ख़राब कर दिया। मैंने उसको बाद में बोला कि तूने पेन यूज़ क्यों किया है। यहाँ पे पता नहीं क्या हो गया था, वो ऑफलाइन हो गई थी क्या हो गया था, लेकिन हिल रही थी लेकिन वो खड़ी नहीं हो रही थी, तो मैंने उसको शॉट इजीली ले लिया, उसको आराम से मार दिया। तो मतलब क्या बोल रहा था मैं, आ, हाँ, तो गेम ख़त्म होने के बाद मैंने उसको बोला कि पेन का यूज़ क्यों किया तुमने, तो बोलती है ऑब्वियसली कर सकती हूँ, तुम भी कर सकते हो, लेकिन मेरे पास पता नहीं पेन नहीं था। और उसको ये बोला भी नहीं था कि पेन का। देखिए फिर से शॉट उसको लगा। Tdm में वन शॉट किल है, और अगर हेलमेट वेस्ट नहीं ले तो एक ही शॉट पे एनिमी मर जाता है, चाहे वो बॉट शॉट बॉडी शॉट हो या हेड शॉट हो। लेकिन इसको मार रहा हूँ लेकिन उस उसको इतना इफेक्ट नहीं कर रहा है, मुझे इफेक्ट कर रहा है, पता नहीं क्यों। मेरा पिंग तो one zero eight, one zero four या फिर वन ज़ीरो फिफ्टीन के आसपास चल रहा था, अप डाउन हो रहा था, तो इतना परफेक्ट भी नहीं था पिंग। आ, या तो उसका मेरे से अच्छा पिंग हो सकता है, सो इसीलिए उसका शॉट मुझे पड़ रहा था और मेरा उसको नहीं पड़ रहा था। और एक तो मैं पता नहीं क्यों घबराहट सी, लाइक पता नहीं क्या हो रहा था, लेकिन शॉट नहीं लिया जा रहा था। वो एक तो मेंढक की तरह इधर से उधर, उधर से इधर फुदक रही थी। तो उसने मुझे यही कहा कि तुम्हारा कमज़ोरी यही है, अगर ये देखो फिर से पेन से मारा इसने। वो मुझे बोल रही थी कि तुम्हारा कमज़ोरी यही है, अगर तुम्हारे सामने कोई जंप एंड शूट करे तो तुम उसको शॉट नहीं ले सकते हो, मुझे कमज़ोरी पता चल गया, ऐसा बोल रही थी। हाँ शायद <laughs> शायद मैं नहीं ले सकता, मुझे भी ऐसा लगा, एक्चुअल में लगा, क्योंकि वो मेंढक की तरह उछल रही थी और मैं शॉट नहीं ले पा रहा था, पता नहीं क्यों मेरा हाथ फिसल रहा था।
ओ।
और पहली बार मेरा इस तरह गेम में मतलब ऐसे स्नाइप स्नाइपिंग करते वक्त इस तरह से हाथ फिसला, वो पहली बार है।
मतलब हद है, कंटिन्यू लिए जा रही है भाई, बेइज्जती कर रही है तो। लेकिन कोई बात नहीं, अब खिलाड़ी अच्छी है, मुझसे भी ज़्यादा लेवल की है, तो मुझसे पुरानी खिलाड़ी, एक्चुअल में मुझसे पुरानी ही है। मैंने सीज़न नाइन से स्टार्ट किया था, लेकिन वो शायद पहले से खेल रही है, तो मुझसे भी परफेक्ट है, मैं मानता हूँ मुझसे ज़्यादा परफेक्ट है ये।
ओके ना।
और हाँ, मैं क्या बोल रहा था कि इसके साथ मैं पहले भी चैलेंज कर चुका हूँ, जो कि एयर चैलेंज था, I mean A K M to A K M का था। तो उस पर मैंने इसको हरा दिया था।
तो ये देख के तो रोके रहना है।
तो उसने बाद में बोल रही थी कि तुमने ये किया वो किया, लेकिन मैंने तो ऐसा कुछ भी नहीं किया। और हाँ हाँ उस मैंने हेलमेट वेस्ट लेवल थ्री का यूज़ किया था, लेकिन उसने पहले नहीं बताया था कि अभी भी देखा आपने शॉट लगा उसको, लेकिन वो नहीं मरी। मतलब क्या हो रहा है ये। तो हाँ, बोल रही थी कि हेलमेट वेस्ट यूज़ किया तुमने लेवल थ्री का, तो उसने ये भी नहीं बोला था कि यूज़ नहीं करना है, तो इसीलिए यूज़ किया था। आप वो वीडियो देख सकते हैं चैनल पे जाके। तो दोस्तों आज का।
Take me away, take me away to a much better place. Much better place. Yeah, we could run away. Yeah, we could run away. Yeah, we could go today. Yeah, we could go today. Just take me away.